दोस्तों दूद को एक संपूर्ण पोश्टे का हार माना जाता है इसके फायदे के रूप में हमें कई तरह की बाते बताई जाती है वैसे भी आम तोर पर लोग इसे पिते तो हैं ही इसमें आपको स्वाद और सेहत दोनों मिलते हैं लेकिन दूद पिने को लेकर कई तरह की धारनाएं भी प्रचलित हैं जैसे कि थंडा दूद पिये या गर्म दूद पिये इन सभी धारनाओं के अपने आधार हैं यहां ये बता देना आवश्यक है कि कुछ साबधानिया बरतते हुए आप दोनों तरह से आप दूद पि सकते हैं पुरे दुनिया में दूद पिने के फायदों को लोगों ने महसूस किया है थंडा दूद पिने एसीडिटी, मोट अपा, बार बार भूख लगना आदी जैसी छोटी मोटी बीमारिया दूर हो सकती हैं गरम गरम दूद पिने के क्या है फायदे यही नहीं अगर आप जिम से आकर बुरी तरह से ठक जाते हैं और तुरंट एनरजी के लिए कुछ खाने के लिए दूदते हैं तो आपको एक ओर्टस और थंडे दूद का कटोरा भर खा जाएं इससे आपकी खोई हुई एनरजी भी वापस आएगी और मसल्स को रिपया होने के लिए प्रोटीन भी मिल जाएगा मोटापा काम करने में अगर आप बिल्कुल थंडा दूद पिये तो शरीर को पहले उसे सामान्यतापमान पर लाने के लिए कैलोरी बन करनी पड़ेगी और फिर उसे पचाना पड़ेगा इसस कैलोरी के खर्च होने से आपका मोटापा नियंतरन में रहेगा नींद आने में सहायक हलका गुनगुना दूद पीने से नींद आती है क्योंकि दूद में अमीनो ऐसे ट्रिप्टोफान पाया जाता है जो की दूद गर्म होने तथा स्टाच वाले फूद के साथ पीने से दिमाग में घुश जाता है मगर ठंडे दूब में प्रोटीन होने की वज़े से ऐसा नहीं हो पाता और इसलिए इसको दिन में कभी भी पी सकते हैं प्याप्टिक अलस दूर करने में थंड़ा दूर के कई फायदे हैं उनमें से एक ये भी है कि इसको पिने से आपको प्याप्टिक अलस से छुटकारा मिल सकता है धीरे धीरे थंडा दूद पीने से पैप्टेकल सके कारण से पैदा होने वाला दर्ब दूर हो जाता है भूख मिटाने में, खाना खाने के बाद अगर आपको बार बार भूख लगती है तो आप थंडा दूद पी सकते हैं आप चाहे तो थंडे दूग में ओट्स मिला कर भी खा सकते हैं इससे आपकी भूप तो मित्ती ही है साथ ही आपको कई स्वास्थिलाब भी मिलते हैं hydrated रहने में थन्डे दूढ में electrolytes होते हैं जो शरीर को dehydration होने से रोपते हैं अगर आप दिन में दो गिलास थन्ड़ दूढ पीएंगे तो आपका शरीर हमेशा hydrate बना रहेगा दूढ पीने का सबसे अच्छा समै है कि इसे सुबह पिया जाए पाचन तंत्र की मजबूती के लिए इसमें गैस को दबाने के गुन होते हैं जो की खाना पचाने के लिए लापकारी है यह फैट, गी या तेल को आराम से पचा सकता है अगर इसमें अर्रेक या मिर्च मिला कर पिया जाए तो ज्यादा असरदार होता है एनजी डूद के रूप में, भारी वकाउट के बाद का डूद जिम में भारी कसरत करने के बाद अगर कोई एनजी से भारी डूद पीनी है तो आप थंड़ा दूद पी सकते हैं इससे मसल्स को रिपय होने के लिए प्रोटीन और शरीर को एनजी मिलता है तवचा के लिए, हमारे शरीर की तवचा को बहतर बनाने में दूद बहुत ही महत्वपून भूमिका निभाता है चेहरे पर थंड़ा दूद लगाने से तवचा क्लीन और टाइट बनती है इससे तवचा हाइडरेट और मुलायम बनती है साथ में तवचा को कई पोशक तत्वों की प्राप्ती भी हो जाती है इसलिए रोजाना दूद पीना शुरू कर दे तो कई तरह के और लाब मिल सकते है